आ जाओ। आज विद्यार्थी हम लोग ऐसे विद्यार्थी से मिलेंगे जिनका नाम अभिषेक मौर्य है और ये इस समय ICAR की टॉप यूनिवर्सिटी में है, ये आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी गुजरात में। तो आइए एक बार स्वागत कीजिए अभिषेक का। आइए, इनके बारे में थोड़ी जानकारी दे देते हैं। ये अभिषेक हैं और ये तीन मित्र थे, तीनों एक ही रूम में रहते थे और तीनों तीनों जो है अच्छे इसमें यूनिवर्सिटी में है। उसमें से दो आपके ICAR के CUET के थ्रू जो है, एक आपके ये अभिषेक कुमार आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी गुजरात में है और दूसरा एक मित्र इनका जो है वो bhu में आदर्श कुमार, और एक विद्यार्थी था उसका नाम क्या था, देवेश कुमार, वो यूपी कैटेट से इस समय मेरठ यूनिवर्सिटी में है। तीनों लोग सेलेक्ट हो गए, एक ही रूम में रहने वाले। तो हम लोग इनसे जो है बात करेंगे। हालांकि ये काफ़ी दिनों के बाद आए हैं, काफ़ी कोशिश करके, चूँकि आपको पता है ICAR की जो है जब भी एडमिशन होता है तो पहले जो उसका फर्स्ट राउंड अलॉटमेंट लेटर आता है, तो जो यूनिवर्सिटी अलॉट करती हैं वो तुरंत ही अपना जो है एग्जाम चालू कर देती हैं फर्स्ट सेमेस्टर का। तो बच्चे ICAR में दूर दूर इंडिया में जाते हैं तो जल्दी नहीं आ पाते हैं, इसलिए इनसे काफ़ी मुलाकात में देरी हो गई। तो इसके लिए हम जो बच्चे यूट्यूब पर कमेंट करते थे उनसे माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि बच्चों की मजबूरी होती है, बहुत दूर जाने के बाद अब यूपी से बच्चा गुजरात जाएगा, इतनी आसानी तो है नहीं कि वो टेम्पो में बैठेगा दो घंटे में कानपुर आ जाएगा, ठीक है, मुश्किल काम है। और फिर उसके लिए एग्ज़ाम ज़रूरी है, है ना। ऐसे मुलाकात होती रहती है बच्चों से। तो एक बार हम लोग बात करेंगे इनसे जो है ये किस तरह से अपने स्ट्रेटजी को फॉलो किए हैं। हालांकि ये क्लास के रेगुलर विद्यार्थी रहे तीनों लोग, और तीनों लोगों ने बड़ा अच्छी जो है रैंक दी है। कई मित्र इनके साथ नहीं आ पाए, ठीक है, कुछ उनके मजबूरियां होंगी, एग्जाम वगैरह चलते रहते हैं तो नहीं आ पाए। तो इनसे बात करेंगे जो है। और जिन जिन विद्यार्थियों को अगर ये कन्फ्यूजन लगता है कि सर ICAR में क्या दिक्कत होती है, CUET एग्जाम में पेपर कैसा आता है, कितने क्वेश्चन करने पड़ते हैं, क्या स्ट्रेटजी अपनाते हैं, एग्जाम टाइम पर किस तरह से हम लोग अपने तैयारी को कंटिन्यू करते हैं, क्या डर लगता है, वो सारी चीज़ें इनसे आप पूछ सकते हैं। अपना परिचय दीजिए अभिषेक भाई, कहाँ से हैं, किस विद्यालय से आप ट्वेल्थ पास किए हैं और किस तरह से यहाँ पर जुड़े, तैयारी का क्या आपका शेड्यूल था?
मेरा नाम अभिषेक मौर्य है, मैं यूपी में प्रतापगढ़ ज़िले से हूँ। मैंने अपना इलेवेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई इलाहाबाद एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट से नैनी से की है। उसके बाद मैं एक साल का ड्रॉप लेके सर के पास आके विवेकानंद एग्रीकल्चर से एक साल अपना कोर्स किया, एग्रीकल्चर CUET की तैयारी की। उसके बाद मैंने एग्ज़ाम दिया, उसके बाद मेरा सिलेक्शन हो गया और मैं आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में हूँ।
चलिए, उसमें कोई और विद्यार्थी आनंद में? एक विद्यार्थी और है पंकज कुमार, PCM ग्रुप से। एक ही यूनिवर्सिटी में दो विद्यार्थी हैं।
और काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, उसका प्लेसमेंट भी काफ़ी अच्छा जाता है। जो बच्चे आनंद एग्रीकल्चर में पढ़ते हैं, वो चाहे एग्रीकल्चर में हो या फिर वो बीटेक डेयरी डिपार्टमेंट में, दोनों ही डिपार्टमेंट वहाँ के टॉप कोर्स हैं और काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट देती है कंपनी। तो जो बच्चे जाते हैं वहाँ पर जो ICAR में, उनके लिए वो काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। और जो जाना चाहते हैं भविष्य में उनसे और यूनिवर्सिटी, जैसे एक बच्चा गया था आपका जी पंत में, क्या नाम था उसका, मयूर कुमार, ऐसे कई बच्चे हैं अच्छी यूनिवर्सिटी में। तो अगर किसी विद्यार्थी को डाउट लगता है कि एग्जाम टाइम पर किस तरह से पढ़ें, कितने क्वेश्चन किए, एन सी ई आर टी से कितना आता है, अदर बुक से कितना आता है, यहाँ जो क्लास टेस्ट होता है उसमें कितना ज़रूरी है टेस्ट देना, ठीक है, वो इनसे आप पूछ सकते हो जो भी आपको दिक्कत होती है। हाँ बताइए भाई। <laughs> नहीं यहाँ भी पूछ लो, पर्सनल तो पूछा ही है, फिर भी कुछ पूछिए क्वेश्चन जो है, कुछ आता हो डाउट तो।
एग्ज़ाम टाइम मेरा तो एग्रीकल्चर, बायो और केमिस्ट्री से था। तो एग्रीकल्चर का मैं स्टूडेंट पहले से था, तो वो एग्रीकल्चर पे उतना खासा ध्यान नहीं देता था, लेकिन बायो और केमिस्ट्री दोनों मेरे लिए नया था। तो बायो पे आप बढ़िया से ध्यान दीजिए। एन सी ई आर टी की जो बुक होती है उनका लाइन टू लाइन आप एग्जाम्पल वगैरह सब कुछ देखिए, पूरा क्वेश्चन उसी से पुटअप होता है। अगर आप अच्छे से आप प्रिपेयर करते हैं बायो तो आप 40 आउट ऑफ 40 कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं आता है क्वेश्चन, क्वेश्चन एकदम मॉडरेट होता है और एकदम आसान होता है। केमिस्ट्री में जो सर पढ़ाते हैं उससे आप तैयारी कीजिए। बाकी एन सी ई आर टी का जो बुक होता है उसका, उससे आप एग्जाम्पल्स वगैरह उसका देख लीजिए, उससे हो जाएगा। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं आता है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मॉडरेट आता है, हो जाएगा उसका।
ये लोग कहते हैं केमिस्ट्री जो है हमारा फंसता नहीं है, ये लोग सब बोलते रहते हैं, हम ज़्यादा लिखा देते हैं।
ऐसा नहीं है, जो सर लिखवाते हैं वो इम्पोर्टेंट ही लिखवाते हैं। आपको लगता होगा कई बार कि ऐसे कि सर बहुत ज़्यादा लिखवा रहे हैं, मतलब इसमें से क्या ही फंसना है, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो भी लिखवाते हैं उसका कोई ना कोई मतलब होता है।
काफ़ी मैं एन सी ई आर टी से बाहर लिखा देते हैं, उनको, उनको डर लगता है एन सी ई आर टी में है ही नहीं।
नहीं, वो जो क्वेश्चन पिछली बार आ चुके हैं एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर में, वो सभी सर कलेक्ट करके उनको ही लिखवाते हैं। और जो केमिस्ट्री का वीकली टेस्ट होता होगा आप लोगों का, उन पे आप लोग बहुत ध्यान दीजिएगा, उनको मतलब आप प्रिपेयर अच्छे से करिए, उन्हीं में से क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा फंस जाते हैं।
चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए ये लोग बोले जितना पेपर हम लोग करवाते हैं मोस्टली कुछ उसमें फंस जाते हैं। हम लोग आपसे हमेशा बोलते रहते हैं जितने टेस्ट होते हैं उनको ढंग से कवर करिए। कई लोग बोलते हैं कि मतलब टेस्ट देने के लिए तैयारी करते हैं पहले से ही प्रिपेयर करते रहते हैं, मतलब कुछ बच्चे टेस्ट नहीं देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि हम तैयारी नहीं किए हैं तो मेरे टेस्ट में नंबर नहीं लग आते हैं। मुझे लगता है कि कई बार बच्चे टेस्ट देने के लिए तैयारी करते हैं, हमें लगता है अगर आप टेस्ट देते हैं तो टेस्ट देने से तैयारी और बेहतर हो जाती है। मुझे जहाँ तक अनुभव अभी तक हुआ है वो इतना बता रहा हूँ। कुछ बच्चे, कुछ बच्चे बोलते हैं ना सर ये वाला टेस्ट मैं नहीं दूंगा, मैं अभी नया आया हूँ तो इसमें मुझे कुछ आता नहीं है, ठीक। लेकिन मुझे लग रहा है अगर आप टेस्ट अटैम्प्ट करते हो तो कम से कम जो क्वेश्चन आया हुआ जिस टॉपिक से, अगर आप उसी टॉपिक को जाकर कवर कर लेंगे तो कहीं ना कहीं वो टॉपिक तो आपका कवर हो जाएगा जो यहाँ पर टेस्ट में पूछा गया है। अब उसके लेफ्ट राइट जो बचा हुआ है आप उसको कवर कर लेंगे तो आसानी से आपका धीरे धीरे सिलेबस भी कवर हो जाएगा। तो कई बार टेस्ट बच्चे नहीं देते हैं, तैयारी नहीं, मुझे ऐसा खूब लगता है, हंड्रेड परसेंट ये लगता है अंदर से कि वास्तव में टेस्ट देने से तैयारी और बेहतर हो जाती है। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो आप टेस्ट दीजिएगा, ऐसा शुरू में लगेगा कि मेरे नंबर नहीं आ रहा है, मुझे लग रहा है कि लगेगा थोड़ा सा मैं उल्टा बोल रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है, टेस्ट देने से तैयारी आपकी और बेहतर हो जाती है। ठीक, जो टेस्ट में आया आप उसी को जा करके तुरंत एनसीईआरटी से प्रिपेयर करिए, आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी। ठीक, और किसी के मन में कुछ अगर डाउट है तो पूछ सकते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे क्योंकि उनको अभी जान, जाना भी है। ठीक है, और ये बड़ी मुश्किल से टाइम निकाले भी है, काफ़ी बच्चे दूर जा कर के भूल भी जाते हैं कि कहीं से निकले हुए आते भी नहीं है वो लोग जो है। हाँ बोलिए अंकित, केमिस्ट्री में कितने कुछ अटेम्प्ट किए, केमिस्ट्री बायो सब बता दो इनको भाई।
मैंने एग्रीकल्चर में 40 किया था, बायो में भी 40 अटेम्प्ट किया था, और केमिस्ट्री में मैंने 37 अटेम्प्ट किया था। चूँकि मेरा केमिस्ट्री थोड़ा वीक था इसलिए उसमें ज़्यादा गलत हो गए थे, और बाकी
थर्टी सेवन बहुत बड़ी बात होती है, चालीस में अरे वीक था। <laughs>
अटेम्प्ट किए थे बट उसमें से गलत भी हुए थे हालांकि कुछ, और बाकी बायो और केमिस्ट्री बढ़िया, ओ, बायो और एग्रीकल्चर बढ़िया गया था।
अब देखिए बच्चा, मतलब जो बच्चा इंटर में इनका एग्रीकल्चर है, ये UPCATET में जैसे जो पीएचडी ग्रुप बच्चे होते हैं ये वहाँ से पास आउट किए, मतलब एग्रीकल्चर से ये तीन विद्यार्थी थे। अब एग्रीकल्चर वाला अगर विद्यार्थी मुझे लग रहा है केमिस्ट्री अगर बायो समझ ले तो मुझे लग रहा है बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप लोग यहाँ पर जो बायो पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, आपने देखा होगा एनसीईआरटी का ऐसा लैंग्वेज है ना कि वो इतनी आसानी से बिना टीचर के समझ में नहीं आता। आप खूब उसमें घोटते रहिएगा, समझ में नहीं आएगा इस लाइन का मतलब क्या लिखा हुआ। लेकिन हम लोग एक लाइन को चार बार बताते हैं, ठीक, या और कोई एनसीईआरटी बेहतर पढ़ाता होगा, हम नहीं कहते अच्छा पढ़ाते हैं, हमसे बहुत लोग बेहतर पढ़ाते हैं, तो आपको लगेगा हाँ वास्तव में इस एनसीईआरटी में इसका मतलब क्या है। तो एनसीईआरटी के एक शब्द के मतलब आप जितने निकाल पाओ उतने मतलब निकलते हैं, ठीक है ना, तो इसलिए एनसीईआरटी बहुत बेहतर। तो पीएचडी ग्रुप का बच्चा अगर ICAR में सेलेक्ट हो रहा है तो उस उसमें अपने आप बहुत बड़ी दम होती है, क्योंकि आप मान लीजिए जो बच्चे एग्रीकल्चर वाले आते हैं ना, उनका केमिस्ट्री सबसे वीक होता है, वो CUET में कभी भी मुझे नहीं लग रहा कि चार में बीस क्वेश्चन कर पाएगा, मैं बता रहा हूँ। अब ये कह रहे हैं मेरा वीक था तब भी थर्टी सेवन कर दिया, तो ये बहुत बड़ी बात है, इसमें आप खुश होकर बोलिए सर थर्टी सेवन की, इसमें रोने वाली क्या बात है, है ना, ये अच्छी बात है ना भाई। थर्टी सेवन तो मुझे लग रहा है कि बच्चा जो मैं तो भाई एक साल का बच्चा होगा ना, वो भी थर्टी सेवन टाइम नहीं कर पाएगा, मैं क्लियर बता रहा हूँ अभी आपको, क्योंकि इतना आसान पेपर नहीं आता, हलवा वाला एकदम लग रख दिया उठा करके क्वेश्चन घुमाता है। एक तो फोर्टी क्वेश्चन करना भी बहुत ही बड़ी बात होती है अपने आप। इनके जो मित्र थे वो चालीस में चार सौ कर दिए थे, केमिस्ट्री में चालीस, बायो में चालीस, एग्रीकल्चर में, लेकिन उससे क्वेश्चन गलत ज़्यादा हो गए थे। जो bhu में है इनका मित्र जो आदर्श कुमार, वो इतना ओवर कॉन्फिडेंस था, वो एक सौ बीस में एक सौ बीस कर दिया। और हम लोग पूछे भाई मिले थे, आपने वीडियो देखा होगा तो यूट्यूब पर कि हमने सर सब कर दिया, मुझे डर लग गया, अरे ये तो पूरा काम खराब कर दिया, अगर ये इससे अच्छा दस कम कर देता तो ऑल इंडिया रैंक कम से कम उसकी सौ पचास के अंदर रैंक होती।
लेकिन तब भी जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। इस समय bhu में, bhu में हर साल कोई उनके बच्चा जाता भी है। पिछले बार एक गर्ल्स गई थी रिस्का नाम से, वो भी bhu मेन कैंपस में, ये भी मेन कैंपस में। तो अगर आप लोग मेहनत करेंगे, रेगुलर कोचिंग पर ध्यान देंगे, क्लास मत छोड़िए। मैं बार बार आपसे बोलता हूँ, सुबह शाम जब भी क्लास हो क्लास रेगुलर करिए, क्लास रेगुलर करिएगा, टेस्ट रेगुलर दीजिएगा। यहाँ जो नोट्स पीडीएफ मिलता है उसको प्रैक्टिस करिएगा, एनसीईआरटी पढ़िएगा, जितना हम लोग क्वेश्चन देते हैं एनसीईआरटी के अलावा भी इधर उधर से उसको पढ़िएगा। खास तरीके से इंपॉर्टेंट है आपका यहाँ का टेस्ट। जितने नंबर आपके टेस्ट में आएंगे उतने ही नंबर आपके CUET में आएंगे, ये फ़र्क है। हो सकता है कि आपसे जो यहाँ नंबर हो सकता है आपके चार सौ निकल रहे हो, चार सौ ऊपर जा रहे हो, हो सकता है उससे और दस बीस अंतर का फर्क पड़ता है, ज़्यादा अंतर नहीं पड़ पाएगा। तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। कुछ और अगर डाउट आ रहा हो तो और भी पूछ सकते हैं। क्यों हर्ष? हाँ,
कट ऑफ कितनी थी? कितनी करो कितने नंबर थे
कट ऑफ नहीं हम लोग कह सकते हैं, यहाँ पर परसेंटाइल ऑफ मार्क्स आते हैं, है ना।
मार्क्स कितने थे मतलब इस कैटेगरी
केवल नंबर के बेस पर एडमिशन लेता है वो आपका bhu है। bhu में केवल नंबर के अकॉर्डिंग एडमिशन होते हैं, और बाद बाकी यूनिवर्सिटी में तो जो ICAR एडमिशन लेता है काउंसलिंग में, वो आपकी रैंक बनती है, रैंक के आधार पर वहाँ सिलेक्शन होता है। ये है।
CUET में कितने नंबर आए थे मतलब कैटेगरी के हिसाब से?
इनको बता दो परसेंटाइल ओवरऑल कितना था।
मेरा 96.67 परसेंटाइल था आई थिंक, और मेरे 418 नंबर थे आउट ऑफ 600।
चार सौ अठारह बड़ी बात होती है, छः सौ नंबर हाँ, आसान नहीं है नंबर।
और कैटेगरी रैंक मेरी एक हज़ार सड़सठ ऐसे कुछ थी, और ओवरऑल रैंक जो थी वो 2497 थी।
कोई साइड बुक आप यूज करते थे कि सिर्फ एनसीईआरटी?
नहीं, एनसीईआरटी और नोट्स ही पढ़ते थे। और एग्रीकल्चर के लिए मैंने निम्र सुंडा बुक होती है उसको पढ़ा था, बाकी जो सर पढ़ाते थे और एनसीईआरटी, यही दोनों से पढ़ा था हमने।
अच्छा, उस यूनिवर्सिटी में जहाँ अक्षय कुमार पकड़िए, चलिए ठीक, चलो ठीक, इसको बंद कर दो।
लड्डू भी दिखला दीजिए, लड्डू दिखला दीजिए, लड्डू दिखला दीजिए।
है?